पता है बचमन में स्यूंग्चॉण का सपना क्या था? अमीर बनना ही होगा? नहीं, पोएट, एक पोएट बनना. जानते हो ये क्या है? ये वो पोएम है जो स्यूंग्चॉण ने अपने थर्ड ग्रेड में लिखी थी, और पता है इसका टाइटल क्या है? फ्री, इसका टाइटल है फ्री, मैं इसे पढ़कर सुनाता हूँ, इसे ध्यान से सुनना. फ्री, बाई ली स्यूंग्चॉण, मेरी टीचर ने कहा कि इस दुनिया में कुछ भी फ्री नहीं मिलता, पर कई सारी चीज़े फ्री में मिलती हैं. तुम मुफ्त में सास लेते हो, तुम मुफ्त में ही चलते भी हो, तुम फूलों को मुफ्त में सुंग सकते हो, मुफ्त में आसमान को भी देख सकते हो, तुम्हारी उम्र भी मुफ्त में बढ़ती है. महती हवा की आवा सुनना भी फ्री होता है स्माइल करना भी फ्री होता है सपने भी मुफ्त के चीटियों को देखना भी मुफ्त है अच्छी है ना ऐसा था मेरा बेटा स्यूंग्चॉन दिल का बहुत ही साफ और उसे भी ज्यादा एक नेक इनसान इसे तुम रखो उम्मीद है तुम स्यूंग्चॉन के नेक दिल को याद रखके एक बहुत बड़े और अच्छे बिजनसमैन बनोगे ते आउं